हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा आपका स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैंने बनाए दही वाले बैंगन, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। एक बार ज़रूर बना के देखें आप भी। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं, यहाँ पर छोटे बैंगन लिए हैं। इन बैंगनों को मैंने धो लिया है। अब इन पर दो कट लगा लें। कुछ बैंगनों को मैंने बड़े वाले बैंगनों को दो कट लगाकर दो दो टुकड़ों में अलग अलग कर लिया है। छोटे बैंगनों को आप अलग ना करें, उनमें दो दो कट लगा के साबुत ही रहने दें। सारे बैंगनों को इस ढंग से ही काट लें। बैंगनों में मसाला लगाने के लिए मैंने यहाँ कटोरी में लिया है आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक टेबलस्पून तेल। अब इसे सबको अच्छी तरह मिक्स कर लें। मसाला मिक्स हो चुका है। अब सारे बैंगनों को ये मसाला लगाएंगे। सारे बैंगनों पे मसाला लगा दें उंगली की मदद से। सारे टुकड़ों में ऐसे ही लगा लें मसाले को, अंदर भी लगा लें। यहाँ मैंने सारे बैंगनों पे मसाला लगा लिया है। अब एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, उसको गरम करें। तेल गरम हो गया, अब सारे बैंगनों को इसमें डाल दें। यहाँ सारे बैंगन मैंने डाल दिए हैं तेल में। अब इनको तेज़ आंच पर इनको अच्छी तरह फ्राई कर लें। बीच बीच में चलाते रहें जिससे कि दोनों साइड से फ्राई हो जाएं। बैंगन हमारे थोड़े थोड़े फ्राई हो चुके हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। बैंगन हमारे फ्राई हो चुके हैं। गैस बंद कर कर इन सारे बैंगनों को दूसरे बर्तन में निकाल लें। मसाले के लिए मैंने लिए चार हरी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, चार पांच कलियाँ लहसुन की, दो बड़े प्याज। लहसुन को मैंने मोटा मोटा कूट लिया है, प्याज को बारीक पीस लिया है। यहाँ मैंने एक कटोरी दही ली है, उसमें डाला एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच डालेंगे गरम मसाला। अब इन सबको अच्छी तरह दही में मिक्स कर लें।
मसाला हमारा अच्छी तरह मिक्स हो चुका है दही में। अब जिस कढ़ाई में हमने बैंगनों को तला है उसी कढ़ाई में तेल डालें, उसको गर्म करके उसमें जीरा डालकर भून लें। जीरा हमारा भुन चुका है, इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह भून लें। प्याज हमारी भुन चुकी है। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का कुटा हुआ मसाला और हरी मिर्च कटी हुई। इनको मसाले में अच्छी तरह भून लें। मसाला भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे दही का मिक्सचर। इसको भी चलाएँ, मसाले के साथ भून लें। आप देखोगे दही ने पानी छोड़ दिया है, पर इसे हमें जब तक पकाना है जब तक कि मसाला अच्छी तरह भुन ना जाए और उसमें तेल ना छोड़ दे मसाला। मसाला हमारा थोड़ा थोड़ा भुन चुका है, इसको और भूनेंगे। मसाला अच्छी तरह भुन चुका है, इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए बैंगन। अब इन बैंगनों को अच्छी तरह मसाले से मिक्स कर लें। मसाले अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। नमक डालने से पहले हम नमक को चेक कर लेंगे कि नमक कितना कम है, क्योंकि हमने बैंगनों के मसाले में भी नमक डाला था, उसके हिसाब से नमक डालेंगे। मैंने नमक डाल दिया और थोड़ा सा पानी डाला है, आधी कटोरी। अब इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। बैंगन अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब इनको ढककर पकाएंगे पाँच छः मिनट और। बैंगन हमारे अच्छी तरह पक चुके हैं। इसको मसाले के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब गैस बंद कर दें। इसमें डालेंगे क्रीम। हमारे दही वाले बैंगन की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप भी ज़रूर बनाएं दही वाले बैंगन।